तुझे देखा तो ये जाना सनम। एक सेकेंड, तेरे तो Dark circles हो रहे हैं। आज की वीडियो की शुरुआत मैं एक सवाल के साथ करूंगा आपके साथ, क्या Dark circles एक बीमारी है? इसका जवाब है जी बिल्कुल भी नहीं। Dark circles कोई बीमारी नहीं है, बट वो हमारे फेस को, हमारे अंडर आई एरिया को डल और टायर्ड दिखाता है, जिससे हमारी एज भी ज़्यादा लगती है और फेस पे कोई ग्लो भी नहीं आ पाता। मेरे पास बहुत बार कमेंट्स आ चुके थे कि Dark circles पे वीडियो बनाओ, बट वो कहते हैं ना देर आए दुरुस्त आए, थोड़ा देर ज़रूर हो गया, बट वीडियो ऐसी लेकर आऊँ जो आपके लिए नेक्स्ट लेवल काम करने वाली है आपके Dark circles के लिए। सिर्फ सात दिन हम आपसे लेंगे और आपके Dark circles में आपको विजिबल डिफरेंस दिखना शुरू हो जाएगा। जो हमारी अंडर आई एरिया की स्किन होती है ना, वो बहुत ही ज़्यादा पतली होती है हमारी बाकी स्किन के मुकाबले, जिससे होता क्या है वो बहुत ही जल्दी डैमेज भी होती है और ड्राई भी होती है। बहुत ज़्यादा ज़रूरी बन जाता है कि हम अपने अंडर आई एरिया को एक्स्ट्रा मॉइस्चराइज भी रखें और उसका एक्स्ट्रा ध्यान रखें। आपको हमेशा एक अंडर आई क्रीम खरीदनी चाहिए, उसमें एक्स्ट्रा मॉइस्चर होता है। जब आपका अंडर आई एरिया ड्राई हो जाता है ना, तो उस पर रिंकल्स भी आ जाते हैं, जिससे फॉश और आपकी एज ज़्यादा लगती है। तो आपको एक्स्ट्रा ध्यान रखना पड़ेगा अपनी अंडर आई एरिया का। इससे पहले मैं आज के ट्रीटमेंट की तरफ बढ़े, पहले मैं आपको कुछ रीजंस बता देता हूँ। वो कहते हैं ना, precaution is better than cure. अगर आपको यही नहीं पता होगा कि Dark circles हो कैसे रहे हैं तो उनका क्योर कैसे करोगे। जो हमारे Dark circles होते हैं उसके कई रीजन होते हैं। सबसे पहला रीजन होता है हेरिडिटी, जो आपको पीछे से ही मिला, उसको आप कंट्रोल नहीं कर सकते। सबसे बड़ा रीजन जो आजकल Dark circles का हो गया वो है लैक ऑफ स्लीप। अगर आप नींद पूरी नहीं लोगे ना तो Dark circles आपके होंगे ही होंगे और आपका फेस डल दिखेगा ही दिखेगा। इसके अलावा हमारी डाइट बहुत अनहेल्दी है, स्मोकिंग या जिस एनवायरनमेंट में हम रहते हैं, सन एक्सपोजर, ये सब कुछ रीजन होते हैं डार्क सर्कल के। इसके अलावा हमारा जो नेचुरल एजिंग प्रोसेस होता है ना, वो बहुत मेजर रोल प्ले करता है हमारे Dark circles के पीछे। खैर, हम इन सब रीजन को कंट्रोल नहीं कर सकते, कुछ रीजन अवॉइडेबल है तो कुछ नहीं है। आप जब आप मेन रीजन जान चुके हो, सीधा आगे बढ़ते हैं ट्रीटमेंट की तरफ और शुरू करते हैं अपनी वीडियो और आपको बताते हैं how to cure dark circles in seven days. हमारी जो आज की रेमेडी है वो टोटल दो स्टेप में रहने वाली है, पर उससे पहले मैं आपको कुछ ज़रूरी पॉइंट्स बता देता हूँ जो आपको फॉलो करने ही करने हैं, वरना इस रेमेडी का आपको कोई बेनिफिट नहीं मिलने वाला। पॉइंट नंबर वन, सही से नींद लेना शुरू कर दो। आपको मिनिमम एट आवर्स की नींद लेनी ही लेनी है, वरना आज की रेमेडी का आपको कोई फायदा नहीं मिलने वाला। Point number two, get proper hydration. आपको दिन में अच्छी क्वांटिटी में पानी पीना है और साथ साथ अपने अंडर आई एरिया को प्रॉपरली मॉइस्चराइज भी रख के रखना है। पॉइंट नंबर थ्री, आपको सन से अपनी स्किन को प्रोटेक्ट करके रखना है। नहीं कर सकते कोई दिक्कत नहीं है, जब भी बाहर जाओ एक सनस्क्रीन जरूर लगाओ और अपने अंडर आई एरिया पे भी उसको प्रॉपरली अप्लाई करो ताकि आपकी अंडर आई वाली स्किन भी डैमेज ना हो पाए। शुरू करते हैं अपने आज का ट्रीटमेंट जो आपको फॉलो करना है फॉर सेवन डेज। और सेवन डेज में अगर आपके Dark circles दूर नहीं हुए ना तो बताना, बेट लगाने को रेडी हो नीचे कमेंट कर कर बताओ। अब हम शुरू करते हैं। पहले हम आपको बताएंगे मॉर्निंग का रूटीन, फिर हम बताएंगे नाइट का रूटीन। मॉर्निंग में आपको क्या करना है, आपको चाहिए होंगे दो टी बैग्स, आराम से किसी भी किराना दुकान पे आपको मिल जाएंगे। दो टी बैग्स लेकर आओ और उसको आप बॉइलिंग वाटर में डाल दो। थोड़ी देर के लिए उस बॉइलिंग वाटर में रहने दो, फिर उसको निकाल लो, ठंडा होने दो, जो एक्स्ट्रा पानी है ना उसको निचोड़ दो। फिर आप उसको कर दो रेफ्रिजरेट आधे घंटे के लिए। जब वो प्रॉपरली ठंडा हो जाए, आपने अपने अंडर आई एरिया पे एक टी बैग यहाँ पे रखना है, एक टी बैग यहाँ पे रखना है।
10 से 15 मिनट के लिए उसको रख कर रखना है। जो कैफीन प्रेजेंट होता है ना टी बैग के अंदर, वो आपके Dark circles पे डायरेक्टली वर्क करता है। सिर्फ यही नहीं, वो आपकी Puffy Eyes, स्वॉलन आइज पे डायरेक्टली वर्क करता है, जो बहुत बड़ी परेशानी है। जो Puffy Eyes होती है ना, वो सबसे बड़ा रीजन होता है जो आपका फेस डल लगता है। जब 10 से 15 मिनट आप उसको रखोगे ना, आपकी आइज और ज़्यादा अलर्ट लगेंगी और आपको विजिबल डिफरेंस दिखेगा पहले यूज में आपकी Puffy Eyes में। रही बात Dark circles की, उसकी तो मैं आपसे गारंटी ले ही चुका हूँ कि सेवन डेज में आपके बिल्कुल क्योर हो जाएंगे। जैसे आपके 15 मिनट्स कंप्लीट हो जाए, आपने अपने फेस को प्रॉपरली रिंस कर लेना है एंड दैट इज इट। अब आगे बढ़ते हैं नाइट रूटीन की तरफ, जो कि है मोस्ट इंपॉर्टेंट और आपको बेस्ट रिजल्ट्स देने वाला है आपकी स्किन के लिए। इस ट्रीटमेंट के लिए हमें टोटल तीन इंग्रेडिएंट की जरूरत पड़ने वाली है। पहले इंग्रेडिएंट बताता हूँ, उसके फायदे बताता हूँ, फिर ये बताऊंगा कैसे फॉलो करना है। Ingredient number one, almond oil या कहें बादाम का तेल। आलमंड ऑयल बहुत ही अमेजिंग मॉइस्चराइजर होता है हमारी स्किन के लिए, बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं होता और साथ साथ एजिंग साइंस को बिल्कुल दूर रखता है। अगर आप सिर्फ आलमंड ऑयल को अपनी अंडर आई एरिया पे रेगुलरली लगाना शुरू कर दो ना, आपके अंडर आई रिंकल्स बिल्कुल ठीक हो सकते हैं और साथ साथ आपका under eye area lighten up भी हो जाएगा। Ingredient number two, vitamin E oil. मेरे को नहीं लगता विटामिन ई से बढ़िया कोई भी मॉइस्चराइजर है। जो विटामिन ई ऐड करेगा हमारे आज के इसमें ऑयल में, ये मेक श्योर करेगा आपके अंडर आई एरिया पे कोई भी ड्राइनेस ना हो। सिर्फ यही नहीं, और भी फायदा देता है विटामिन ई, हमारी अंडर आई की स्वेलिंग को दूर करता है, जो सबसे ज़्यादा परेशान करती है, डार्क सर्कल से ज़्यादा परेशान करती है पफीनेस, और वो सबसे ज़्यादा आपकी एज दिखाती है, और उसका सोल्यूशन है vitamin E oil. Finally ingredient number three, potato juice. मुझे नहीं लगता Dark circles के लिए पटेटो जूस से कोई भी इफेक्टिव रेमेडी है। आप सिर्फ अगर आलू का रस अपने अंडर आई एरिया पे लगा लो ना पंद्रह मिनट के लिए हर रोज, आपके Dark circles में विजिबल डिफरेंस दिख जाएगा। बट हमारी जो रेमेडी आज की वो उसको और ज़्यादा कारगर और, और ज़्यादा इफेक्टिव बना देती है। पटेटो जूस के अंदर होता है विटामिन ए, विटामिन सी और साथ में स्टार्च, जो डायरेक्टली वर्क करता है हमारे Dark circles पे, पफीनेस में और हमारी आईज को और ज़्यादा अलर्ट दिखाता है। अब हम आगे बढ़ते हैं रेमेडी की तरफ। रेमेडी के लिए चाहिए होगा सबसे पहले आपको एक ग्लास बोल, उसमें आपने डालना है एक चम्मच आलमंड ऑयल, एक चम्मच विटामिन ई ऑयल और उसमें आपने ऐड करना है एक चम्मच फ्रेश पटेटो जूस। प्रॉपरली बढ़िया ढंग से मिक्स कर लो। अपने अंडर आई एरिया पे प्रॉपरली मसाज करना है जब तक कि आपकी स्किन में मतलब एक सेटल डाउन ना हो जाए, और आप यहाँ पे भी लगा सकते हो, आईज के टॉप पे भी। आपने इसको थर्टी मिनट्स तक के लिए लीव ऑन करना है, देन आपने इसको रिंस कर देना है वाटर से। इतना अमेजिंग रिजल्ट्स देने वाला है ना आपके डार्क सर्कल रिडक्शन में। ये जो टू स्टेप ट्रीटमेंट है, आप सिर्फ सेवन डेज के लिए फॉलो कर लो एंड आई गारंटी यू कि आपके Dark circles कुछ होते भी हैं आपको याद भी नहीं होगा। Dark circles बिल्कुल ही आपके फेड हो जाएंगे, प्रोवाइडेड जो वीडियो के शुरू में मैंने तीन पॉइंट्स बताए थे आप उसको रेगुलरली फॉलो करते हो तो। दिस इज इट. आज ये सेवन डेज का चैलेंज लो और अपने Dark circles को परमानेंटली बोलो टाटा बाय बाय। मजा ना आया हो ना तो पैसे वापस।
अरे बाबा!
वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ये वीडियो अपने उन फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करो जो डार्क सर्कल से परेशान ही हो चुके हैं, दुनिया भर की क्रीम्स लगा ली बट कोई फायदा ही नहीं होता। क्या पता ये रेमेडी उनके लिए मैजिक की तरह काम कर जाए और वो थैंक यू बोलते ही ना थके आपको। तब तक हम आपसे मिलेंगे बहुत जल्दी अगली वीडियो में। Until next time, this is your host Rohit Sachdeva, good bye.